तो आज हम देखेंगे आपके पर्सन का सीक्रेट क्या है, ऐसी कौन सी बात है जो वो कभी भी आपके साथ शेयर नहीं करता है और दिल ही दिल में आपके खिलाफ कुछ खिचड़ी पकती रहती है उसके। तो देखते हैं, आपको चुनना है एक नंबर वन टू थ्री, इसमें से एक नंबर चुनना है। ओके, अपने इंट्यूशन पावर के साथ जल्दबाजी नहीं करनी है। हम देखेंगे ऐसा कौन सा सीक्रेट है। आई होप आपने पाइल सिलेक्ट कर लिया होगा। हम स्टार्ट करते हैं पाइल नंबर वन। तो जिन्होंने भी चुना है पाइल नंबर वन, देखते हैं ऐसा कौन सा सीक्रेट है। पाइल नंबर वन, ऐसी कौन सी बात है जो आपसे छुपाते हैं। सबसे पहले है यहाँ पर एट ऑफ कप्स की एनर्जी। आपका पर्सन या आप वाटर साइन हो सकते हो। सबसे पहली एनर्जी यहाँ पर एट ऑफ वाटर के है। गाइज, आपके पर्सन किसी डिप्रेशन का शिकार हुआ है, ठीक है। इस इंसान के मन में हमेशा कोई चिंता रहती है और इसको ये भी डर लगता है कि आप इसको छोड़कर जा सकते हो, या ऐसा भी हो सकता है कि इंसान खुद आपको छोड़कर जा सकता है कभी भी, इसका कोई भरोसा नहीं है। वाइस वर्सा भी हो सकता है। पेज ऑफ सोर्स की एनर्जी, ये इंसान लगातार ऑनलाइन आपको देखते रहता है, आपके ऊपर शक करता है, इसको डर लगता है, हमेशा इसको डर लगता है कि आप किसी और से बात कर रहे हो। इसके जहन में जैसे कि कोई शक बैठ गया है। राशि लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई भी हो सकती है। तो इसको हमेशा ही ऐसा लगता है कि आप ऑनलाइन हो तो फिर क्यों हो, आप किससे बात कर रहे हो, क्यों रहते हो आप ऑनलाइन। हमेशा ये इंसान फेक आईडी से हो या उस, उसके ओरिजिनल आईडी से बार बार आपको देखता रहता है, आपके ऊपर नज़र रखता है और ये बातें वो कभी भी आपसे शेयर नहीं करता है। नाइन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी, गाइज, या तो इस इंसान को लगता है कि आप सेल्फिश हो, ठीक है, आप खुद के बारे में सोच रहे हो, या वाइस वर्सा हो सकता है कि इंसान बड़ा सेल्फिश है। अगर ये इंसान खुद सेल्फिश है तो ये आपने महसूस भी किया होगा कभी। तो इंसान बड़ा सेल्फिश है, अपने फ़ायदे की बात सोचता है और ये अपने फ़ायदे के लिए, यहाँ पर देखो एट ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पर देखो eight of water, eight of cups की एनर्जी और उसके साथ में नाइन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी। ये इंसान अपने फ़ायदे के लिए ये रिश्ता तोड़ भी सकता है, ये इंसान अपने फ़ायदे के लिए इस रिश्ते से दूर भी जा सकता है, आपसे दूर जा सकता है। तो आपको अलर्ट रहने की आवश्यकता है। अगर आप बहुत आंख बंद करके भरोसा कर रहे हो तो मुझे नहीं लगता कि इंसान आखिरी तक साथ देने के बारे में कुछ सोचता है, क्योंकि इसके जहन में हमेशा एक तो शक भरे रहते हैं, ठीक है, ऊपर से ये अपना फ़ायदा इतना ज़्यादा देखता है कि अगर इसको कहीं और फाइनेंशियल प्रॉफिट हो जाए किसी और के साथ रिश्ते में जाकर, इसको अगर लगता है कि इसको पैसा मिल सकता है, उसकी लाइफ सेट हो सकती है पैसों की वजह से, तो ये इंसान इस रिश्ते को टाटा बाय बाय भी कर सकता है। मतलब इस कदर सेल्फिश कोई हो सकता है, विश्वास तो नहीं होता लेकिन है, ठीक है। और या तो अगर आपका पर्सन ऐसा नहीं है, अगर आपको पता है कि वो इंसान ऐसा नहीं है, तो ये बात वाइस वर्सा हो सकती है कि उसको ऐसा लगता है कि आप पैसों के लिए कहीं और शादी कर सकते हो, आप पैसों की वजह से उनको छोड़ सकते हो। तो आपको पता है कि आपके रिश्ते में क्या कुछ सिचुएशन है। मैसेंजर, ओके गाइज, ये इंसान बार बार वही मुझे एनर्जी आ रही है कि ये इंसान ऑनलाइन बहुत वॉच रखता है। इसको ऐसा लगता है कि आपकी खूबसूरती, ठीक है, आपकी जो खूबसूरती है इसकी वजह से लोग आपको बहुत अटेंशन देते हैं, लोग आपकी तरफ देखते रहते हैं, लोग आपसे बात करने की कोशिश करते हैं और आप भी उनसे बात करते हो। हमेशा इसके जहन में शक होता है। और ये जो इंसान है, अगर आपको पता नहीं है तो इंसान बहुत घमंडी है, बहुत घमंडी, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए ऐसा भी है कि इस इंसान को लगता है कि आपको अपनी ब्यूटी की, ठीक है, आपके जो आप इतने खूबसूरत हो तो आपको अपनी खूबसूरती का बहुत घमंड है। और ये सारी बातें वो कभी भी आपसे शेयर नहीं करता है, ठीक है। लेकिन उसको मन ही मन लगता है कि कितनी अकड़ती है, कितनी अपनी ब्यूटी पर बहुत ही ज़्यादा इसको घमंड है, ठीक है। कुछ लोगों के लिए पैसा भी हो सकता है, अगर आपके पास पैसा है तो इसको लगता है ये अपने पैसों पर अकड़ती है या ब्यूटी के ऊपर अकड़ती है या अकड़ता है। तो ये बात है, कुछ जेलसी, ठीक है, कुछ घमंड, कुछ ईगो, कुछ सेल्फिशनेस, ठीक है, ये सारी बातें इस इंसान के अंदर हैं जो आपको शायद अभी तक पता नहीं है, ठीक है। एम्परर की एनर्जी है, ये इंसान हमेशा चाहता है कि आप उसकी पावर में रहे, ये इंसान हमेशा चाहता है कि आप बस उसकी बात सुने, आप अपनी बात कोई बोले ही ना, जो वो इंसान कहता है बस आपको करना चाहिए। ये इस इंसान का माइंडसेट है और आपको हमेशा अपने कंट्रोल में करने की कोशिश ये इंसान आज तक करता आया है और आगे भी करता रहेगा। लेकिन एक बात यहाँ पर बहुत ही सैड है कि ये इंसान अपने फ़ायदे के लिए इस रिश्ते को टाटा बाय बाय भी कर सकता है। तो आपको जो भी आप डिसीजन ले रहे हो, आपको सोच समझ कर डिसीजन लेना चाहिए। और ऊपर से जनरल रीडिंग है, हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं हो सकती, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। इस रीडिंग के ऊपर आपको कोई भी डिसीजन नहीं लेना है। तो ये बात है, ये सब कुछ आपके पर्सन आपसे छुपाते हैं, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। पाइल नंबर टू, जिन्होंने भी चुना है पाइल नंबर टू, देखते हैं क्या सीक्रेट है ऐसे। सबसे पहले एम्प्रेस की एनर्जी है, ठीक है। एम्प्रेस की एनर्जी क्या बता रही है कि इस इंसान को आपकी ब्यूटी बहुत ज़्यादा मायने रखती है, आपकी खूबसूरती, ठीक है, आपका खूबसूरत होना इस इंसान के इतना ज़्यादा मायने रखता है कि मैं क्या बोलूँ। ये इंसान आपकी ब्यूटी का घायल है, आपकी खूबसूरती का घायल है। जिस कदर आप ब्यूटीफुल दिखते हो, ये इंसान बहुत आगे के सपने देखता है। इसको आप मैरिज मटेरियल भी लगते हो, इसको लगता है कि यही शादी के लायक है, यही परफेक्ट है शादी के लिए।
वो तो कितने आगे के सपने भी देखते हैं। और ना कि सिर्फ वो आपकी बॉडी को पसंद करते हैं, तो वो इंसान आपसे प्यार भी बहुत करता है। अगर आपको पता नहीं है, अगर आपको शक होता है कि इंसान आपसे प्यार करता है नहीं करता है, तो ये बहुत ज़्यादा आपसे प्यार करता है और आपकी ब्यूटी का तो दीवाना है ये पर्सन, ठीक है। नंबर थ्री और नंबर सिक्स, कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि आप दोनों के विचार मैच नहीं होते हैं, कोई पूरब की तरफ जाता है तो कोई पश्चिम की तरफ जाता है, लेकिन एंड में सब कुछ ठीक हो जाएगा। अगर आज आप दोनों के बीच में झगड़े हैं, अगर आज आप एक दूसरे की तरफ पीठ करके बैठे हो, तो वो दिन भी आएगा जब आप इस प्यार में और ज़्यादा करीब आने वाले हो, ठीक है। ये इंसान आपसे छुपाता है कि वो आपके साथ फिजिकल होना चाहता है। ये इंसान आपसे बहुत कुछ छुपाता है, वो चाहता है आपके साथ फिजिकल होना। इतना ज़्यादा फिजिकल अट्रैक्शन जो इस इंसान को होता है वो नहीं कह पाता। ऐसे ऐसे बातें सोचता है कि आप शर्मा भी जाओगे। एम्प्रेस की एनर्जी है और एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। ये इंसान आपके साथ जल्द से जल्द फिजिकल होना चाहता है। मे बी ये बात इसने आपसे छुपाई है, ओके। आपकी खूबसूरती का जादू इस इंसान के ऊपर इस कदर ढा जाता है कि ये इंसान मतलब बर्दाश्त नहीं कर पाता, इतना फिजिकल अट्रैक्शन उसको होता है। इस इंसान ने प्यार में धोखा खाया है। आपके आने के पहले इस इंसान के ज़िंदगी में कोई और भी था और उसने उस प्यार में इस कदर धोखा खाया कि उसको डर लगता है आपको खोने का। उसको डर लगता है कि वो इतना ज़्यादा प्यार करता है आपसे, इतना आप ब्यूटीफुल हो, आप सच्चे दिल के हो, लेकिन वो कहीं खो ना दे आपको। उस उसको डर लगता है कि आपकी शादी ना हो जाए कहीं। द एम्प्रेस का कार्ड शादी का भी है। इस इंसान को डर लगता है कि आपकी शादी ना हो जाए, कहीं आप उस इंसान को छोड़ ना दे। उस इंसान ने एक बार प्यार में धोखा खाया है और वो दोबारा नहीं खाना चाहता। अगर आपको पता नहीं है तो इसका दिल टूटा है पास्ट में, इसको बुरी तरह से धोखा मिला है और वो इन बातों को दोबारा नहीं दोहराना चाहता। उसके मन में एक, एक डर सा बैठ गया है कि कहीं इस रिश्ते में भी वो धोखा ना मिले उसको, कहीं इस रिश्ते में भी आप उनसे दूर ना चले जाए, आप छोड़ कर ना चले जाए, क्योंकि उस कदर प्यार करता है इंसान, बहुत प्यार करता है देखो, ठीक है। और देखते हैं, और यहाँ पर फिजिकल अट्रैक्शन हद से ज़्यादा है। आप इस इंसान के लिए एक एडिक्शन बन चुके हो। ये इंसान लगातार लगातार आपके फ़ोटोज़ देखता है। इतनी ब्यूटी मे बी जो ये आज तक जिसके भी साथ रिलेशन में रहा है, जिसने भी इस इंसान को धोखा दिया है, उससे कई गुना ज़्यादा आप खूबसूरत हो। और ये इंसान अपने ही नसीब पर उसको मतलब ऐसा लगता है कि अरे यार ऐसे कैसे कोई इतना खूबसूरत, कोई इतना प्यारा इंसान उसको कैसे मिल सकता है। उसको अपने ही नसीब के ऊपर, अपने ही डेस्टिनी के ऊपर भरोसा नहीं होता है और तभी उसको बार बार डर लगता है कि वो कहीं आपको खो ना दे। किंग ऑफ फायर है, किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। ये इंसान आपके साथ फिजिकली होने के लिए तड़प रहा है, लेकिन ये बात ये शेयर नहीं करना चाहता और ना इसने आज तक आपको बताया है कि इसने प्यार में पहले भी धोखा खाया है। तो ये सीक्रेट यहाँ पर आपके पर्सन का दिखाई दे रहा है नंबर टू, ठीक है। तो अगर आप दोनों मिलते हो तो इंसान बहुत जल्द आपके साथ फिजिकली होने की कोशिश कर सकते हैं, ये उनका सीक्रेट है, उन्होंने ये आप उन्होंने आज तक ये आपको नहीं बताया है, ठीक है। तो अगर आप दोनों मिलते हो तो इंसान आपके साथ फिजिकल होने की कोशिश कर सकता है, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। पाइल नंबर थ्री, जिन्होंने भी चुना है पाइल नंबर थ्री, देखते हैं आपके पर्सन का क्या सीक्रेट है, ऐसी कौन सी बातें हैं जो आज तक छुपी है आपसे। पहली बात तो इंसान जाहिर ही नहीं करता है, इसके दिल में क्या है <laughs> इसने कभी भी आपको बताया ही नहीं है। हर बात ये छुपाता है, छुपाने में बड़ा माहिर है। अपनी बातों को कंट्रोल करना, ठीक है, जैसे कि हम कैसे किसी को बोलना है तो बस बोल देते हैं, कंट्रोल नहीं होता है, लेकिन इस इंसान का बहुत कंट्रोल होता है, इसको जो बोलना होता है आपसे वो छुपाता है, वो बातों को छुपाने में बहुत माहिर है। अपनी हर फीलिंग्स को इसने छुपाया है आज, आज तक, ठीक है। और इसको बड़ा कन्फ्यूजन होता है, अगर आप कमिटमेंट मांग रहे हो, अगर आप शादी की बात कर रहे हो तो इसको बड़ा कन्फ्यूजन होता है और बहुत यहाँ पर चांसेस है कि इसके पास दो दो ऑप्शन हैं, वो उसका परिवार हो सकता है, उसका करियर हो सकता है, कोई रोमांटिक थर्ड पार्टी भी हो सकती है। तो ये इंसान बड़ा कंफ्यूज होता है कि उसको आपकी तरफ जाना चाहिए या किसी और की तरफ जाना चाहिए, उसको अपने परिवार की बात सुननी चाहिए या आपसे शादी करनी चाहिए, आपके साथ रिश्ते में रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। ये इंसान खुद इतना कंफ्यूज है कि ये क्या बात करेगा आपसे, ये कोई डिसीजन ही नहीं ले पाता है। और जो दूसरा ऑप्शन है, इसने हमेशा उसको छुपाया है, वो दूसरा ऑप्शन परिवार भी हो सकता है, करियर हो सकता है, लेकिन आपको बताने में क्या हर्ज है, बताता ही नहीं है, ठीक है। तो दूसरा ऑप्शन है इसके पास, ये सारी बातें वो छुपाता है। वापस वही एनर्जी, दो दो ऑप्शन के बारे में सोचता है। इसकी विश तो है, इसकी विश है आपको पाना, इसकी विश है आपको हासिल करना, फिजिकली भी इतना अट्रैक्शन फील करता है, बहुत दूर की सोचता भी है ये इंसान कि आगे जाकर अगर आप दोनों की शादी हो जाती है तो क्या रिश्ता निभ पाएगा, नहीं निभाएगा, आगे की बहुत सोचते हैं। और उसकी विश है आपको पाना, हासिल करना, आपसे शादी करना, ये भी विश है, लेकिन कन्फ्यूजन, दो दो थॉट्स, हमेशा दो दो ऑप्शन के बारे में सोचना, इसकी वजह से आज तक इंसान आपके लिए कोई भी डिसीजन नहीं ले पाया। और जब डिसीजन ही नहीं ले पा रहा है तो बात क्या करेगा, सारी बातें अपने ही दिल में रखता है। टू ऑफ फायर है, टू ऑफ एयर है, two of wands, two of, two of swords और टू ऑफ वॉन्ड्स। बड़ी द्विधा परिस्थिति इस इंसान की हमेशा ही रहती है, ठीक है। एस ऑफ वाटर, इस इंसान का ऐसा नहीं है कि वो आपके साथ इस रिश्ते में बढ़ना नहीं चाहता आगे, ठीक है, वो बढ़ना चाहता है, इस प्यार की नई शुरुआत भी करना चाहता है, उसकी तो विश है आपको पाना, लेकिन कन्फ्यूजन के मारे इंसान कोई भी डिसीजन नहीं ले पाता है।
और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि इनकी मदर इनकी मदर इस रिश्ते के लिए इनकार कर रही है। मे बी इसने अपने माँ के सामने आपकी बात बोली है और ये सीक्रेट है इस रिलेशन का कि इसकी मदर नहीं कहती है कि आपके साथ शादी करे वो इंसान, और इसने आज तक ये आपसे बात छुपाई क्योंकि उसको नहीं अच्छा लगता कि वो आपको हर्ट करे। ठीक है, ये इंसान आपसे प्यार करता है, इसमें कोई डाउट नहीं है, प्यार करता है, लेकिन इसको डर लगता है कि वो इस रिश्ते में जस्टिस नहीं कर पाएगा और इसलिए वो कभी भी खुलकर बात नहीं करता, वो कभी भी आपके बातों में हामी नहीं भरता। अगर आप कुछ बोलने के लिए जाते तो इंसान बातों को टाल देता होगा, आगे ढकेलता होगा उन बातों को। अगर आप कमिटमेंट की बात करते हो, शादी की बात करते हो, तो इंसान ने हमेशा उन बातों को टाला होगा, क्योंकि इसकी मदर नहीं चाहती है कि वो आपके साथ शादी करे और इसने आज तक ये बातें आपसे छुपाई हैं। ओके, तो ये बात यहाँ पर दिखाई दे रही है। नंबर अठारह बर्थ डेट हो सकती है उनकी, दो बर्थ डेट हो सकती है, फोर बर्थ डेट हो सकती है, वन भी हो सकती है, थ्री भी हो सकती है। ओके, तो ये बात आज तक इस इंसान ने छुपा कर रखी है कि ये आपसे पाना भी चाहता है, आपसे शादी भी करना चाहता है, लेकिन बड़ा कंफ्यूज है, इसीलिए वो कोई डिसीजन नहीं ले पा रहा है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like, share and subscrib. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।